अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, उम्मीद है जी सब खैर खैरियत से होंगे। आज हम बनाएंगे स्प्रिंग रोल जो कि वेजिटेबल्स के साथ है, बहुत आसान है और बच्चों के लंच बॉक्स के लिए बहुत बेहतरीन चीज़ है। सुबह के टाइम जब टाइम हमारे पास बहुत ही शॉर्ट सा होता है तो उस टाइम आपको बहुत ही क्विकली काम करना पड़ता है, तो ये बहुत ही बेहतरीन चीज़ें आप इसको बना के रख सकते हैं, निकालें, फ्राई करें और बच्चों को बहुत ही पसंद है। तो बआसानी Recipe आपको बताता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आपने पैन में दो से तीन टेबल स्पून cooking ऑयल लेना है। ज़ीरा शामिल करेंगे इसके अंदर वन टीस्पून, और ज़ीरे को थोड़ा सा हम भूनने के बाद हमें कुछ चाहिए होंगी वेजिटेबल्स, क्योंकि वेजिटेबल्स में रोल बना रहा हूँ जो कि बहुत मज़ेदार हैं। इसमें आपको चिकन की बिल्कुल भी कमी फील नहीं होने वाली, ठीक है जी। यहाँ पे हमें इसके लिए फिलिंग बनानी है, तो मैंने बंद गोभी कुछ काट के रख ली है यहाँ पे बिल्कुल बारीक, और इसमें शामिल करेंगे गाजर। गाजर को भी आपने बिल्कुल कद्दूकश से आप चाहे तो इसको बिल्कुल बारीक कर लें। बच्चों की बात आती है ना, तो बच्चों के लिए बाज़ार की किसी भी चीज़ से बेहतर है कि आप घर में बना के रखें। बहुत ही ज़बरदस्त जायका होगा और बहुत ही आसान सी आपको ये सारी Tips मैं बताने वाला हूँ, ठीक है जी। यहाँ पे अच्छे से हम इसको दो तीन मिनट कुक कर लेंगे। जब हमारी सब्ज़ी थोड़ी मेल्ट हो जाएगी, तकरीबन चार से पाँच मिनट मैंने इसको कुक किया है। इसके बाद मैं इसमें शामिल कर दूँगा हरी प्याज, जो कि बहुत ही जायकेदार लगती है स्प्रिंग रोल के अंदर। और क्योंकि यहाँ पे मैं चिकन का यूज़ नहीं कर रहा हूँ, ना मैं चिकन पाउडर का इस्तेमाल करने वाला हूँ, तो सिर्फ़ और सिर्फ मैं यहाँ पे शामिल करूँगा इसके अंदर लास्ट में ये चीज़, जिससे ये बहुत ही मज़ेदार हो जाएंगे। तो आपको बिल्कुल भी चिकन की कमी फ़ील नहीं होगी। बहुत ही आसान सी Recipe है, और Recipe पसंद आए तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें और कमेंट सेक्शन में जाके अपनी राय का इजहार भी किया करें। तो अच्छे से मैंने इसको भून लिया है। अच्छा, हरी प्याज डालने के बाद आपको इतना कुक नहीं करना होता। तो यहाँ देखिए ये बिल्कुल परफेक्ट है। यहाँ पे मैं थोड़े से मसाले इसमें शामिल करूँगा। अच्छा, स्पाइसी जो है ना आप अपने हिसाब से कर लीजिएगा। ब्लैक पेपर यहाँ मैंने कुटा हुआ शामिल किया है वन टेबल स्पून, धनिया वन एंड हाफ टेबल स्पून, ये देखिए कुटा हुआ। आपने पाउडर बिल्कुल भी शामिल नहीं करना, हाथ से कूट के शामिल करना है, जब भी बहुत ही लजीज से इसमें से खुशबू आएगी। धनिया और ब्लैक पेपर मैंने यहाँ पे शामिल किया है। नमक यहाँ पे शामिल करना है हस्ब ज़रूरत, तो मैं हाफ़ टी स्पून तकरीबन यहाँ पे नमक शामिल कर रहा हूँ। आप टेस्ट करके देख सकते हैं और अपने जायके के मुताबिक इसमें मिर्चें भी ऐड कर सकते हैं। सोया सॉस यहाँ पे शामिल करूँगा मैं वन टेबल स्पून तकरीबन। चिली सॉस भी इसमें शामिल करेंगे वन टेबल स्पून, और बस इसमें वाइट विनीगर मैं शामिल करूँगा हाफ़ टी स्पून। आप लोग स्पाइसनेस अपने जायके के मुताबिक रख सकते हैं, ठीक है। वेजिटेबल्स भी अगर आप कोई और भी इसमें ऐड करना चाहते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं।
तो ये देखिए मेरी जो फिलिंग्स है यहाँ बिल्कुल रेडी हो गई है। लास्ट में इसमें एक चीज़ डालनी थी जिससे इसका जायका बहुत ही दोबारा हो जाएगा। तो फिलिंग यहाँ पे रेडी हो चुकी है। अब हम यहाँ पे शामिल करेंगे इसके अंदर बॉयल अंडा। ठीक है, एक से दो अंडे आपने बॉयल करने हैं और उसको बारीक इस तरीके से आपने कटिंग कर लेना है। इससे इसका जायका बहुत ही मज़ेदार हो जाता है, यकीन माने आपको चिकन डालने की कोई ज़रूरत नहीं और बच्चों को तो बहुत मज़ा आ जाएगा इंशाअल्लाह। अच्छे से इसको मिक्स कर लें। दो तीन बार आपने इस तरह चमचे चलाना है, जो भी अंडे के बड़े टुकड़े होंगे वो बिल्कुल इस तरीके से चॉप हो जाएंगे। तो बहुत ही लजीज खुशबू आ रही है। तो फिलिंग्स यहाँ पर रेडी हो चुकी है। ऊपर से हम इसमें शामिल कर देते हैं जी हरा धनिया, जिससे इसके स्वाद में चार चांद लग जाएंगे इंशाअल्लाह। तो ये देखिए जी माशाअल्लाह सुबहान अल्लाह कितनी मज़ेदार ये फीलिंग लग रही है, आप देख सकते हैं। खुशबू भी बहुत प्यारी आ रही है। सिर्फ मिनटों में आपने इस तरह फिलिंग रेडी करनी है और इसके रोल बनाना बहुत ही आसान है। यहाँ पे मैं आपको बिल्कुल इजी चीज़ें बताऊंगा। हम यहाँ पे कोई है ना रोल पट्टी नहीं बनाएंगे, आपको बाज़ार से मिलती है, बहुत ही सस्ती मिलती है। आपने ये पट्टियाँ लेके रखनी है, किसी भी बेकरी से आपको मिल जाएंगी। और रोल पट्टी आपने लेनी है, थोड़ा सा आटा लेना है और थोड़े से पानी में आपने इसको मिक्स कर लेना है। तो इस तरह का लिक्विड सा आपका लेसी बन जाएगी, ये इसको चिपकाने के काम में आएगी। बस ये जी बहुत आसान सा तरीका है। अब यहाँ पे हमने फिलिंग डालनी है और इसको रोल कर देना है। बस यहाँ से आपने पलटना है, साइडों से लाजमी इस तरीके से आपने प्रेस करना है ताकि ये फ्राई के दौरान खुले नहीं। और अब हम इसको रोल, ये देखिए बिल्कुल मिनटों के अंदर हमारा रोल रेडी हो चुका है। अब इसी तरह बाकी के सारे रोल भी आपने रेडी करने हैं। अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों यहाँ पे सारे रोल हमारे जो है ना वो रेडी हो चुके हैं। ये देखें आप इसी तरह इसको फ्रीज़ कर सकते हैं। और सुबह में जब हमारे पास टाइम बहुत शॉर्ट होता है तो उस टाइम आपने सिर्फ पैन के अंदर ऑयल डालना है और इनको जनाब फ्राई करना है। और ज़रूरी नहीं है कि आपने पैन के अंदर फुल ऑयल भर के इसको फ्राई करना है, आप शैलो फ्राई भी कर सकते हैं। दो से तीन मिनट में आपने इसको पलट देना है और उसके बाद आपके रोल बिल्कुल रेडी हो जाएंगे। बहुत आसान और सिंपल तरीका है और बहुत ही मज़ेदार जायकेदार आपके रोल बन जाएंगे इंशाअल्लाह।
तो अच्छे से इसको फ्राई करते हैं और आपने दो से तीन मिनट में इसको अलट पलट कर देना है। इस तरीके से इसकी साइडें चेंज करनी है। और देखिए थोड़े से ये डार्क हो जाएंगे अगर आप थोड़ा सा भी टाइम लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए बिल्कुल परफेक्ट हो चुके हैं हमारे रोल। बस माशाल्लाह जी सुबहान अल्लाह, रोल बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। अब हम इनको निकालते हैं और आपको लास्ट इसका शॉट भी दिखा देते हैं। तो देखें जी हमारे सारे तमाम के तमाम रोल रेडी हो चुके हैं। और बच्चों को जो पसंद होता है जनाब मायोनीज़ केचप आप इसके साथ दें। हर चीज़ घर की बनी हुई हो तो क्या ही बात है। तो रोल बिल्कुल परफेक्टली रेडी हो चुके हैं। इंशाअल्लाह उम्मीद करता हूँ आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। तो कमेंट सेक्शन में जाके अपनी राय का इजहार ज़रूर करिएगा। अगर चैनल को हमारे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं की बहुत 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 ज़रूरत है, दुआओं में याद रखिएगा। इजाज़त दीजिएगा, फिर मिलते हैं किसी मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।